हुआ है हलो फ्रैंट मैं तन्वीर अमद और आप देख रहे हैं यह मेरा चैनल टियर बादुपूर दोस्तों आए आज हम सिखते हैं कि देगर सीशे के हम मैटर को कई से उतारेंगे यह देख लिए हमारा फ्रेम है हमने इसके कोटिंग कर दिये और यह हमारा मैटर ठीक है इस इस प्रेट रहता गिरादे तेने और इसीशे हम इसको अचेशे है चालतर अविसको फालादेंगे पहले नीचे किरा लेंगे इसपे ठीक है ताकी यह चिपकाद है अच्छे चिपकाद ज्यागों अच्छे चिपकाद ज्यागों हुआ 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 अगया हुआ हुआ है कि आप देख सकते हैं यह मतलब अच्छे से हमारा हो गया है इसको इस तरफ से भी थोड़ा सकल नेंगे तक यह पुरा मतलब बराबर हो जाए क्योंकि जब हम सीशे दबाते हैं तो यह बराबर दबता है तभी तो दरता है ना तो इसको बराबर दबाना ही है उसके बाद हम इसको दुख दिखाते हैं इसको जाए झाल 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 कि दूप दिखाने के बाद अब हम इसे पानी डालेंगे और इसे इक्सपोज करेंगे कि दूप यह दो दिखाने के बार इसे उना आए बारत की शिर्साइबी कि अधिक देख लिए हमारा देख लग रहा आ चुका है पहला कर देख लिए अमारा बिल्कुल लगार आ चुका है अ कि टो अगर इसे पानी डाल देखें याद रखें अगर यह टेज हो जाए तो हम इसको हाथ से थोड़ा से रगाशा के लिए यह देखिए हमारा खुल गया है लेकिन पूरा अच्छा तरीके से यह नहीं खुला है तो हम इस पर बारा इस्तेमाल करेंगे ठीक है करते है करते है करते है कि यह देख लीजिए यह पूरा हमारा मेटर बिल्कुल आ चुगा है ठीक है आप देख सकते हैं इसी तरीके से मेटर को को देखा जाता है कि आया है की नहीं आया है यानि जिधर रोशनी आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर दूप आ रही है वहीं पर हम थोड़ा सा आगे करके फ्रेम को देख रहे हैं यह देखिए ठीक है यह फ्रेम हमारा मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से खुल चुका है अब हम इसे प्रिंट कर सकते हैं उमीद है दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप नए मेरे चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें